Next is question number 6 बच्चों देखेगा अगर मैं इन सबको add करूं ये रहा 10 ये रहा 12 प्लस 0 तो ये बच्चों रहता है मेरे पास 6 प्लस 4 प्लस 2 प्लस 0 एक्वल टू 12 और उसमें से 2 माइनस कर दीजिएगा तो आ जाता है 10 6 प्लस 2 प्लस 10 प्लस 8 और ये रहता है 26 उसमें से 2 माइनस कर दीजिएगा आ जाएगा 24 ठीक बच्चों ऐसे ही मैं कुछ यहाँ पे करता हूं 14 दिस इस 14 प्लस 4 प्लस 12 प्लस 10 तो बच्चों ये रहता है मेरे पास 18 30 40 40 में से अगर 2 माइनस करे तो रहता है 38 जो की यहाँ पे रहेगा 38 नेक्स अथा कोशन नमबर 7 दिस वन क्योब 2 क्योब 3 क्योब 4 क्योब यहाँ प्लस 9 प्लस 3 प्लस 7 और ये बच्चों रहता है this is 20 or 10 equal to 30 तो ये वाला sum भी मेरा क्या होना चाहिए 30 होना चाहिए let's say this is x x प्लस 4 प्लस 5 प्लस 6 that should be equal to 30 और x की value मेरे पास आ जाएगी 15 जो की option number मेरे पास क्या है d this is question अगर मैं आपने क्या करना है 9 15 में से 364 को just subtract करना है बच्चों this is 1 ये 5 8 में से 3 अगर जाते हैं तो 5 5 51 बिल्कुल correct है that mean इसमें से just इसको subtract करना है ठीक है यहां पे भी इसमें से इसको जो है subtract किया होगा तो 863 में से मैं 241 को subtract कर देता हूँ तो यह रहेगा 2 यह रहा 2 यह रहा मेरे पास 6 तो जो की option number बनता है second next is the important one question यहां पे जो gap है बच्चों वो 2 का gap है यहां पे 3 का gap है यहां पे जो gap है वो 5 है यहां पे जो gap बनता है 9 का जो बनता है और next one gap अगर मैं यहां पे बच्चों next pen अलग color का use करके अगर निकालने के try करूँ इन 2 के बीच में अगर gap निकालने तो वो 1 है इन 2 के बीच में अगर gap निकालने तो वो 2 है इन 2 के बीच में अगर gap निकालने तो वो 4 है next gap मैं निकालना है तो ठीक है बच्चो इसका 2 टाइम ये बना इसका 2 टाइम ये बना इसका 2 टाइम जो है 8 बनता है 9 प्लस 8 that means कि यहां पे 17 जो है होना चाहिए 22 में अगर मैं 17 एड़ करता हूं तो it will be 39 तो यहां पे क्या होना चाहिए 39 option number C